हेलो गुड इवनिंग आज का cake है marble cake जो दो फ्लेवर्स को ब्लेंड किया हुआ है, एक वनीला और एक चॉकलेट। और इसमें मार्बल इफ़ेक्ट आप स्लाइसेस में देख सकते हैं। cake मॉइस्ट है, सॉफ्ट है, फ्लफ़ी है। सबसे पहले मैंने ओवन को प्री हीट करने के लिए रख दिया और cake टिन को ग्रीस कर लिया। एक बाउल में मैदा, Baking Powder, सिनेमन पाउडर इसको डाल के सीव कर लिया। ऐसा करने से ये तीनों Ingredients मिक्स हो जाते हैं अच्छे से। दूसरे बाउल में Unsalted Butter लिया, जो कि room temperature का है। इस बटर को हैंड बीटर से तीन से चार मिनट्स के लिए बीट किया, ताकि ये बटर जो है लाइट हो जाए और फ्लफ़ी हो जाए। इस टाइम पे जितना बीट करेंगे cake उतना सॉफ्ट बनेगा। अब इसमें चीनी को मिक्स कर दिया स्पैचुला से और फिर वही बीटर से कुछ देर के लिए बीट किया। बीटर से बीट करने का फ़ायदा है कि इसमें एयर इनकॉर्पोरेट हो जाती है जो cake को और लाइट बनाती है। बीट करके अब इसमें वन बाय वन मैंने Eggs मिक्स किए। Eggs डाल के उनको फिर बीटर से बीट किया। जब Eggs अच्छे से बीट हो गए तब इसमें वनीला एसेंस ऐड किया। फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और ये
अब इन वेट Ingredients में मैंने ड्राई Ingredients को मिक्स किया, जैसे कि मैदा, Baking Powder और सिनेमन पाउडर।
वेट।
थोड़ा थोड़ा डालकर इसको फोल्ड कर लिया।
फिर से थोड़ा सा डाला, मिक्स किया। अब इस बैटर को दो पोर्शंस में मैंने डिवाइड कर लिया। एक को वनीला फ्लेवर रहने दिया और दूसरे में कोको पाउडर मिला लिया उसको चॉकलेट टेस्ट देने के लिए और मार्बल इफ़ेक्ट देने के लिए। कोको पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया। अब ग्रीस्ड पैन में एक लेयर वनीला बैटर की, दूसरी चॉकलेट बैटर की, ऐसे करके लेयर्स लगा ली और अवन में बेक होने के लिए रख दिया। 40 मिनट्स के लिए बेक किया। ठंडा होने पर इनको स्लाइस किया और इस तरह का इफ़ेक्ट आया चॉकलेट और वनीला का। जिसको चॉकलेट पसंद है उसे भी ये cake अच्छा लगेगा और जिसको वनीला पसंद है उसको भी अच्छा लगेगा।